सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से कोशन करने वाले हैं और कोशन की है उनके अलग अलग प्रकार की हैं लेकिन यह जो टाइप है और इसमें से बहुत से कोशन आज तक आये हैं दोस्तों जैसे आप यह देख सकते कि यह जनुवरी 2017 के अंदर कोशन आया है और आगे जैसे जुलाई 2016 में जून 2015 में तो इस तरह कोशन काफी आये हैं दोस्तों यह देख सकते हैं दिसंबर 2012 तक कोशन आये हैं तो चलिए हम एक एक कोशन करके देखते हैं कि किस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं देखिए यहां पे इन्होंने दिया है कि A का कूट C है यानि कि A को C लिखा जाता है M को I ल लिखा जाता है तो इस तरीके से सभी सब्दों को दूसरे से रिपलेस किया जाता है तो कंपनी है कंपनीज को हम किस तरह से लिखेंगे देखिए दोस्तों इसमें काफी दोस्त क्या करेंगे कि एक एक चीज लिखेंगे कि जैसे A को क्या लिखते C लिखते यहां पे M को कहत इस त्रीके से सारे के सारे सब्द लिखेंगे लेकिन दोस्तों हमें ऐसे नहीं करना है हमें जल्द से जल्दी है . . . का जो कोड़ा वो लिखने की जरूरत नहीं है लाश्ट के अंदर देखिए I E S ये ले ले लेते I E S अब देखिए I को हम इसके अंदर किसके दोबार लिखते है I का A ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते है I को A से लिखते है फिर है E E को हम किस से लिखते है E का है M E का क्या है दोस्तो M है और उसके बाद में S S को किस से डिनोट किया जाता है S का है O S को किस से रिपलेस किया जाता है O तो अब हमें लाश्ट में जो I E S है इसकी जगया A M O कौन से उप्सन में है हमें देखना है दोस्तो यहां से देखिए option number four A M O यहां पे केवल और केवल option number four में दिया है एक में दो में तीन में नहीं है तो यहां से आप बिल्कुल असानी से देख सकते है कि इसका जो answer है वो option number four आएगा और इसमें आपको पूरी की पूरी आगे हम और question देखते हैं उनमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप बिल्कुल उसानी से question कर सकते हैं अब देखिए आगे इन्होंने कहा है कि selection जो सब्द है selection को यह लिखा जाता है QC J C A यानि कि यह इन्होंने सब्द दिये हैं यह लिखा जाता है तो Americans को किस तरह से लिखा जाएगा तो इसके अंदर भी दोस्तों हम क्या करेंगे कि Last के चार अकसर लेंगे लेकिन Normally दोस्त क्या करते हैं वो सुरू सुरू आट से सुरू करते हैं यानि कि सुरू के जो अकसर होते हैं हमारा question निकल जाता है, अब देखिए, सबसे पहले हम यह देखते हैं कि जो हमारा selection है, और यह जो है, इन दोनों के अंदर क्या relation है, वो relation हमें बता होना चाहिए, ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं कि क्या relation हो सकता है, सबसे पहले हम जैसे last में ही लेते हैं, टी आई ओन यह ले लेते हैं ठीक है ये न को लिक्षा जाता है, ओ को एम लिक्षा जाता है, अब देखिए इन दोनों के अंदर relationship देखते हैं अब देखिए M जो N है, N है हमारा 14 पे आता है दोस्तों और Li वो आता है हमारा 12 पे आता है फिर O है, O आता है हमारा पंदरा पे आता है और M जो है M कितने पे आता है दोस्तो हमारा तेरा पे आता है ठीक है और फिर I जो है दोस्तो I आता है हमारा नो के उपर आता है और G है हमारा साथ के उपर आता है अब देखे दोस्तो इनके अंदर आप एक सीज देखी, यह चोधा है, यह बारा है, यह पंदरा है, यह तेरा है, तो यह दो-दो कम होते हुए जारे, उपर की जो डीजिट है दोस्तों, उन में से दो नमबर कम करके नीचे वाला लिखा गया है, यहां से आप बिलकुल असानी से देख सकते हैं, ठीक है, और जैसे यह है, टी है, टी हमारा कितने पर होता है, दोस्तों, टी ट्वन्टी यानि कि मैंने बताया था, बीस पर होता है, टी, और नीचे है, आर, आर कितने है, अठारा पर, यानि कि दो नमबर कम कर दी ना, तो यहां से हमें पता से लिगा कि दो-दो कम हो रहे हैं, तो यही काम हम इसमें करेंगे दोस्तो C A N S अब देखें जो S है S कितने पर होता है दोस्तो S होता है हमारा 19 के उपर होता है सबसे पहले यहां पर लिखिलीजिए 19 हो गया और जो N है N होता है हमारा 14 के उपर होता है A जो है A होता है हमारा 1 और C जो होता है वो होता है हमारा थरी अब इन में से दो दो कम कर दीजिए अब 19 में से दो कम करेंगे 17 और 17 पर क्या आता है हमारा दोस्तों 17 पर आता है हमारा Q आता है फिर है N यानि कि 14 14 में से दो कम करेंगे 12 आएगा 12 पर क्या अक्सर आता है हमारा L आता है यह मैंने आपको दो कम करने पर हमारे यहां पर Y आएगा फिर है C, C में से जब हम दो कम करेंगे तो यहां पर आएगा हमारे पास A, तो अब हमें यह देख ले ना दोस्तों, लाश्ट के जो फोर डीजिट है, A, Y, L, Q इन चार उप्सन में से कहां पर आ रहा है, यह देखे, उप्सन नमबर A, हमारा A, Y, L, Q, यहां पर आ रहा है इसके अंदर, लाश्ट के अंदर आ रहा है, तो दोस्तों केवल और केवल हम यह चार यूनिट निकाल के, चार जो अकसर है, इनको डी कोड करके, हमारा पूरा का पूरा A, Y, R, I, यह पूरे की पूरे जो अकसर है, उनको डी कोड करने की जरूरत नहीं है, तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से, बिलकुल असानी से कोशन कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं, और हर कोशन दोस्तों इसी तरह से करना है, हमें बिलकुल असान है, बिलकुल असान है और जो लोग सोचते हैं कि विजनिंग है, वो काफी डिफिकल्ट होती है हमारे समझ में नहीं आती, तो दोस्तों यह हमारे अंदर एक गल्द फैमी भर जाती है, तो उसको आज तोड़िए अब देखिए, अब आया है हमारा यह अगला कोशन, इसके अंदर मथूरा को इस तरीके से लिखा जाता है, तो होटल को किस तरह से लिखा जाएगा, तो सबसे पहले हम वो ही काम करेंगे दोष्तों, इन दोनों के अंदर रिलेशन देखेंगे कि रिलेशन क्या है इनके अंदर, देखिए जैसे एक मिनट, देखें, ए है ए हमारा होता एक पे होता है ठेक है, और जो X है, X कितने पे होता है दोस्तों तो मैंने आपको बताए था X, Y, Z यानि कि जो Z होता है 26 पे होता है X, Y, Z यानि कि 24, 25, 26 यानि कि यह होता है 24 पे होता है हमारा और जो R है, R होता है हमारा 18 पे होता है दोस्तों और जो O होता है, वो होता है हमारा 15 पे होता है तो इस तरह से कर शकते यू जो होता है हमारा वो 21 पे होता है 21 और जो आर उसके बाद है आर होता है हमारा 18 पे होता है तो अब इन सभी में देखें दोस्तों कितने कितने का डिफरेंस है अब इनके अंदर देखते हम कितने का डिफरेंस है जैसे ए हमने देखा था ए है हमारा यह है एक मिनीट रोखी ए मैं थोड़ा सा इसको इरेज कर देता हूं हाँ रहे हमारा एक पे और जो X है वह चौसी पहें तो इन दोनों के इंदर कितने का डिफैंस है दोस्तों इन दोनों के इंदर हममारा 3 का डिफरेंस है ठीक है यहाँ पर हम Chic लेते हैं यह हमारा तीन का डिफरेंस है फिर अठारा और पंधरा के अंदर यह देखिए इन दोनों के अंदर कितने का तीन का डिफरेंस है और फिर यह देखिए 21 और अठारा के अंदर भी हमारा तीन का डिफरेंस है यानि कि तीन तीन डिफरेंस है और यह जो तीन है दोस्त हमारे पास ओ आ गया तो इसी तरीके से हमारा जो होटल है उसके अंदर करना है ठीक है तो अब होटल में करके देखते हैं और होटल में भी हम क्या करेंगे लास्ट की तीन डिजिट लेंगे अब देखिए होटल की तीन डिजिट लेली ईल एस अब ईल एस में तीन तीन कम करते अब देखिए S जो है S हमारा कितने पे होता है दोस्तों S होता है हमारा 19 पे होता है 19 पे हम जब 3 कम करेंगे तो हमारे पास आईगा 16 तो 16 पे क्या होता है हमारे पास P होता है फिर आगया L, L कितने पे होता है L होता है हमारा 12, 12 में से जब हम 3 कम करेंगे तो 9 और 9 क्या होता है दोस्तों नो होता है हमारे पास आई अब बात आती ए होता है हमारा पांस नमबर पे पांस में से जब हम तीन कम करेंगे तो हमारे पास आएगा दो आएगा दो पे होता है दोस्तों हमारे पास बी अब देखिए बी आई पी बी आई पी हमें देखना है कि इसके अंदर कौन सा option है लास्ट के अंदर तो बी आई पी है option नमर टू के अंदर तो यहां से आप बिलकुल असानी से question कर सकते हैं तो इसमें देखा दोस्तों हमने पूरा जो होटल है पूरे होटल की डीजिट को decode नहीं किया है हमने हमने के लास्ट के तीन जो अकसरा उनको decode किया है वहीं से हमारा answer आ गया है तो इस तरह से दोस्तों बिलकुल असानी से और बहुत जल्द question कर सकते हैं अब हम आगे एक और question करके देखते दोस्तों यह देखे दोस्तों यह हमारा अगला question है streamers अब streamers का quote इन्होंने यह दिया है तो knowledge का क्या होगा वो हमें देखना है अब देखिए इसके अंदर हम वही चीज़ करके देखते कि last के अंदर तीन डिजिट ले लेते हैं पूरा सुरू से नहीं करेंगे last के अंदर तीन डिजिट लेके देखते हैं अब देखिए last के अंदर हमने यह तीन डिजिट ले लिए E, R, S ले लिया अब देखिए जो S है S है हमारा 19 पे दोस्तों यह मैं लिख लेता हूँ S है हमारा 19 पे R जो है दोस्तों R है हमारा 18 पे है और जो E है दोस्तों E हमारा कितने पे आता है यह आता है पांच पे आता है ठीक है अब नीचे देखते दोस्तों यहां पे अब देख च्यर पे अब देखिए दोस्तों यहाँ पे उन्निस-ऐठारा इसमें से एक माइनस करके नीचे नीचे लिखी गई है तो यहाँ से बिलकुल उसानी से पता चलिगा तो हमें इसमें भी क्या करना है दोस्तों उपर जो डीजिट है उन में से एक एक माइनस करके नीचे लिखना है सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर आपको एक बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट बात याद रखने वाली यह है कि हमें सभी अक्सर पता होना चाहिए कि के कितने पे एन कितने पे ओ कितने पे डी कितने पे जी कितने पे आता है एवी सीडी के अंदर ठीक है तो इस पे मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है उसके अंदर आप केवल और केवल पांच सेकेंड के अंदर बता सकते हैं कितने पे ओ कितने पे हैं तो आप वो वीडियो देख सकते हैं उसके अंदरा बहुत ही असानी से सीख सकते हैं अलफावेटिकल विजनिंग अब देखिए अब बात करते हैं इसी कोर्शन में जैसे लास्ट के तीन अक्सर लेते हैं डी जी ए और उपर हमने देखा कि एक एक मा करते हैं पांच में से कम किया चार चार पे होता है हमारे पास दोस्तों डी अब देखिए जी है साथ साथ में से हमने एक कम किया तो छे छे पे क्या होता है दोस्तों हमारे पास वह होता है एफ होता है छे पे होता है हमारे पास एफ फिर हैं डी डी है चार चार में से जब हम एक कम करेंगे तीन, तीन होता है दोस्तों सी पे, ठीक है अब सी एफडी, सी एफडी देखना है दोस्तों हमें यहां पे किस के अंदर है, तो यह देखें, सी एफडी लास्ट के अंदर इसके अंदर है, सी एफडी, तो यह जो बीस का अंसर है, वो बिलकुल राइट अंसर इ के अंदर कोशन आया है ये कोशन आप चाहे तो दोस्तों यहां से नोट कर शकते आप नोट कर लीजिए और आप करके देखना दोस्तों इन सभी कोशन के आंसर निकाल के देखना आंसर वैसे साथ की साथ दी हुए है आपकी प्रैक्टिस होना बहुत ज्यादा जरूरी है और जैसे दोस्तों यह है सेप्तमबर 2013 का है और इसका कोशन आप सभी बताना दोस्तों क्या इसका अंसर आएगा बहुत ही असान है दोस्तों बहुत ही असान यह कोशन है मैं देखना चाहता हूं कि आप कितना कुछ क्या सीख रहे हैं सप्तमबर 2013 का इसका अंसर ए आएगा बी आएगा, C आएगा, D आएगा, यह सभी के सभी दोस्त अपने comment box के अंदर लिखना और मुझे बताना कि क्या इसका right answer आएगा, जिससे हमें पता चलेगा कि आप कितना सीख रहे हैं, और इसके बाद भी और भी कई question हैं, जैसे December 2013 में आया है, यहाँ पे यह हमने answer भी दिया हु होगा, यह आपकी practice के लिए, दोस्तों, करवाने को मैं करवा सकता हूँ, सभी के सभी question करवा सकता हूँ, बिलकुल असाने, लेकिन आपकी practice होना बहुत ज्यादा जरूरी है, तो यह भी करशकते हैं, दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने करीब 3-4 question आप सभी के लिए छोड़ द सकते हैं, और दोस्तों, अगर आप हमारा paid group जोइन करना चाहते हैं, तो वो भी जोइन कर सकते हैं, यह हमारे WhatsApp पे message कीजिए, और दोस्तों, आज के लिए वस इतना ही है, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, और